गरुड़ देवता जब तक पेड़ के ऊपर नहीं घूमेंगे तब तक पूजा आगे नहीं बढ़ती है, तो गरुड़ देवता को बुलाया जाएगा। तो भाई गरुड़ आ चुका है और देखो भाई सारे उधर ही देख रहे हैं, बहुत काफी ज्यादा दूर है यहाँ से। इस पेड़ को ना दोस्तों विष्णु भगवान जी पाताल लोक से लेके आए थे। और जो आप ये बच्चे देख रहे हो और इनके ऊपर जो कंडी रखी हुई है, और इस पेड़ की एक खासियत और है कि ये कभी भी आपको बीच खेत में देखने को नहीं मिलेगा, हमेशा साइड में ही होता है। ये जो आप ऊपर छोटे बच्चों को देख रहे हो तो ये है भांजा, तो यही दोस्तों पहिया को काटता है। ये देखो भाई कितने चावल लग चुके हैं। तो हमारे यहाँ बोलते थे बचपन में कि जिसके सर पे जितने चावल उसके उतने बच्चे होंगे जब उसकी शादी होगी। ये पूजा ना दोस्तों दुराल जाति के लोगों के द्वारा हो रही है। और जो अभी जो उनके भांजे होते हैं ना उनने पहिया काटा, जो कि मैंने आपको इससे पहले दिखाया। और इसके बाद ना दोस्तों जो भी दुराल जाति के लोग होंगे वो इस पे कभी अपना हथियार नहीं चलाएंगे, यानी इस पेड़ को इसके बाद कभी नहीं काटेंगे। <laughs> तो भाई मेरे पे जितने हैं उस हिसाब से तो। और ये परंपरा क्या पता हमारे जो पुराने लोग होंगे उन्होंने इसलिए की होगी कि प्रकृति को बचाने के लिए, कि जिससे कि पेड़ पौधे हमेशा सुरक्षित रहे। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक और नए ब्लॉग में, देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से और मेरे गांव ऐरोली से, जहां से मैं आपके लिए प्यारा सा ब्लॉग बना रहा हूं। और ब्लॉग वीडियो आपको अच्छी लगे तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें और मेरे साथ मेरी इस प्यारी सी जर्नी में दोस्तों जुड़े रहें। कल के ब्लॉग में आपने देखी धुन, और धुन में हम गए थे तल्ली ऐरोली। बाकी अभी ना दोस्तों आज डे टू, तो अभी हम जा रहे हैं दोस्तों तल्ली ऐरोली की ओर। तो आज है ना दोस्तों मेन पूजा है, तो आज ही पूजा खत्म हो जाएगी। तो आज ना दोस्तों पहिया पाती है, तो पहिया पाती में ऐसा होता है कि गरुड़ आता है और पहिए के ऊपर जो पहिया का पेड़ होता है ना उसके ऊपर घूमता है, और उसी के बाद ना आगे के लिए पूजा स्टार्ट होती है, मतलब पूजा चलती रहती है। और उसी के बाद ना मतलब वो सबसे मेन चीज़ है, और पहिया काटा जाता है। तो आपने मेरे पुराने ब्लॉग देखे होंगे तो उनमें मैंने आपको बताया था कि पहिया हम कितना मतलब हर जो भी पूजा होती है उसमें पहिया कितना ज़्यादा यूज होता है। तो चलिए भाई अभी चलेंगे तल्ली अरोली की तरफ और जल्दी से चलते हैं, कहीं पता चल रहा है कि हम गए और तब तक पहिया पाती हो जाए, तो देखते हैं। दोस्तों अभी मैं हूँ ठीक चौक में, तो ये रहा भाई हमारा भैरव बाबा का चौक। अभी पहुंच चुके हैं ठीक तल्ली अरोली में, और ये तल्ली अरोली की गौशाला है और यहीं से हम अंदर के लिए जाएंगे। बाकी कल आपको इतना पता नहीं चला होगा क्योंकि रात हो रही थी। बाकी चलिए फिर चलते हैं आगे के लिए। तो यहाँ से तल्ली अरोली का पूरा गाँव शुरू होता है और इसके बाद हम चलेंगे मंदिर में। dhol damau वाला तो यही है।
और हम अभी लाओ जाऊँ अभी आउनु नि।
तिल्ली बजाने कब जाने दिल चलता। हाँ तो चलिए भाई भाई हमारी दादियाँ और देखो पहले ही पहुँच चुके हैं यहाँ और हॉट सीट पे बैठे हुए हैं, तो इनके इनसे ज़्यादा मज़े किसी के नहीं है भाई। तो बाकी अभी हम चलेंगे मंदिर में और आप भी आओ पीछे से। चल रहे चल आज मंदिर में जाने तो अब भी चल बस ये।
चलो रे सिक्योरिटी गार्ड के कना है।
तो ये है भाई हमारे सारे बॉडीगार्ड, चार बॉडीगार्ड। ये बोल रहे हैं कि मैं आपको हर चीज़ से प्रोटेक्ट करूँगा। चलो बढ़िया है। अभी तक बोला इन्होंने मेरे बॉडीगार्ड है और बॉडीगार्ड आपस में ही लड़ गए। अभी तक कह रहा था कि मैं आपका बॉडीगार्ड हूँ, आपको आपके फैंस फैंस से और जो भी मतलब आपके हेटर्स होंगे उनसे बचाऊंगा, अभी तक बोल रहा था, और अब खुद ही
ए भाई बॉडी देख,
ये देखो भाई।
बॉडी देख, एक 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 मुक्का एक मुक्का लगा लो साइड में जा।
अच्छा <laughs> तो चलो चलो दोस्तों मंदिर में हो चुकी है पूजा और अब सब लोग जा रहे हैं पैया पाती के लिए। और जो आप ये बच्चे देख रहे हो और इनके ऊपर जो कंडी रखी हुई है, तो ये है दोस्तों कन्याएं। और ये जो आप ऊपर छोटे बच्चे को देख रहे हो तो ये है भांजा। तो यही दोस्तों पहिया को काटता है, यानी पहिया पाती में। तो कुछ ऐसी विधियों से ना दोस्तों ये पूजा कंप्लीट की जाती है, कुछ ऐसी विधियां इस पूजा में होती है। यहीं पे ना दोस्तों मेन प्रक्रिया पूजा की यहीं पे होगी, जो कि बोलते हैं पहिया पाती। और पहिया पाती की जो सबसे मेन पूजा होती है ना दोस्तों, वो यहीं पे होती है। तो अभी आपको काफ़ी इंटरेस्ट आने वाला है और मुझे भी, क्योंकि हम भी देखने वाले हैं और आप लोगों को भी दिखाने वाले हैं। तो ब्लॉग में बने रहना क्योंकि ब्लॉग काफ़ी अमेजिंग बनने वाला है भाई। तो देखो सारे लोग आ चुके हैं और कोई कहीं बैठ रहा है, कोई कहीं बैठ रहा है। बाकी गरुड़ देवता जब तक पेड़ के ऊपर नहीं घूमेंगे तब तक पूजा आगे नहीं बढ़ती है। तो गरुड़ देवता को बुलाया जाएगा। तो देखते हैं भाई गरुड़ देवता कैसे आते हैं और कैसे कैसे पूजा की आगे के लिए प्रक्रिया चलती है।
चलिए चल जाओ जाओ। तो भाई गरुड़ आ चुका है और देखो भाई सारे उधर ही देख रहे हैं, बहुत काफी ज्यादा दूर है यहाँ से, इतना नहीं दिख पा रहा है और हल्का सा बहुत ज्यादा दूर है, बहुत ज्यादा गाइस, बहुत ज्यादा दूर है।
तो ये है भाई। तो भाई पहिया पाती की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है, सारे लोग अब जा रहे हैं जो आगे पूजा की आगे विधि होगी। तो भाई बाकी तो गरुड़ इतना विजिबल नहीं हुआ, थोड़ा सा दिखा था, अगर कैमरे में कैप्चर हुआ होगा तो मैं आपको दिखाता हूँ। बाकी आंखों से तो दिख रहा था पर कैमरे में इतना विजिबल नहीं हो पा रहा था। ये रहा दोस्तों पहिया का पेड़। इस पेड़ को ना दोस्तों विष्णु भगवान जी पाताल लोक से लेके आए थे। और इस पेड़ की एक खासियत और है कि ये कभी भी आपको बीच खेत में देखने को नहीं मिलेगा, हमेशा साइड में ही होता है। और इसको पद्म वृक्ष भी कहा जाता है और हमारे यहाँ कहते हैं पहिया, पहिया का पेड़, और वैसे इसको दोस्तों पद्म वृक्ष भी कहा जाता है। ये पूजा ना दोस्तों दुराल जाति के लोगों के द्वारा हो रही है। और जो अभी जो उनके भांजे होते हैं ना, उनने पहिया काटा, जो कि मैंने आपको इससे पहले दिखाया, और वो चीज़। और इसके बाद ना दोस्तों जो भी दुराल जाति के लोग होंगे वो इस पर कभी अपना हथियार नहीं चलाएंगे, यानी इस पेड़ को इसके बाद कभी नहीं काटेंगे। तो ये परंपरा होती है। और ये परंपरा क्या पता हमारे जो पुराने लोग होंगे उन्होंने इसलिए की होगी कि प्रकृति को बचाने के लिए, कि जिससे कि पेड़ पौधे हमेशा सुरक्षित रहे। तो अभी दोस्तों चले गए लोग सीधा मंदिर में, और अब वहाँ प्रक्रिया रह चुकी है कि जो लोग भेंट रखेंगे तो सबसे पहले दिशाएँ रखती है, उसके बाद बाकी आम लोग रखते हैं। और दिशाओं से दोस्तों मेरा मतलब है जो भी हमारे गांव की बहनें होती है वो उनकी शादी कहीं और हो जाती है तो वो दिशाई बन जाती है। जब वो यहाँ आएंगे पूजा करेंगे तो वो दिशाई हो जाती है। तो सबसे पहले वो भेंट रखते हैं और उसके बाद हम लोग रखेंगे। तो अभी यही प्रक्रिया रह गई है, तो आपको वो आगे कर चल के दिखाएंगे। और दोस्तों जो भी जितने भी भेंट वगैरह होती है, कलेक्ट होती है, तो वो पंडित जी अपने झोले में लेके चले जाते हैं। तो पंडित जी के काफ़ी ज़्यादा मज़े होते हैं भाई। और यहाँ रख रहे हैं अभी दिशाएँ भेंट, जितनी भी दिशाएँ होती है वो अभी भेंट रख रही हैं, और इसके बाद रखेंगे बाकी सारे भक्तजन। तो चलिए भाई, जैसे ही हमारा नंबर आएगा हम भी चलेंगे, तो तब तक दिशाओं को रखने देते हैं। तो अभी दोस्तों रख दिए भेंट, और ये देखो भाई कितने चावल लग चुके हैं। तो हमारे यहाँ बोलते थे, मतलब हम ही बोलते थे बचपन में कि जिसके सर पे जितने चावल उसके उतने बच्चे होंगे जब उसकी शादी होगी। तो भाई मेरे पे जितने हैं उस हिसाब से तो <laughs> राकेश भाई हिसाब से तो कितने हो जाएंगे?
एक साल में दस
<laughs> इन्हें देखिए और राकेश भाई पे देखो, राकेश अपना शकल दिखा जरा। तो राकेश भाई के इतने बच्चे होंगे। <laughs> चलो बढ़िया है,
आंसू का यार दीजिए।
हो जाएंगे पचास तक।
बंद करो इसको।
उस हिसाब से तो दोस्तों पूरी फौज खड़ी हो सकती है।
हाँ क्रिकेट।
तो अभी भाई हमें प्रसाद मिल रहा है और अभी हम कर रहे हैं पहले प्रसाद ग्रहण, उसके बाद खाएंगे खाना। चलिए भाई पहले प्रसाद ग्रहण करते हैं, उसके बाद खाएंगे खाना।
ये
तो चलिए भाई पत्तल हमें मिल चुके हैं और अब तो चलिए भाई पत धैर्य
अदल बदल कह दे, अदल बदल।
तो चलिए भाई तो चलिए भाई पत्तल मिल चुके हैं और अब करेंगे खाना ग्रहण।
नो
उसके बाद ये बीच में बोलेगा ज़रूर, तो बोल ही ले भाई।
उठने चाह उठने चाह पत्तल उठने वाला सी।
नहीं उड़नो
मिलियो मिलियो मिलियो।
नहीं नहीं हो गया। कौन बिल्कुल कंजूसी ना दाजी, हाँ बिल्कुल कंजूसी ना। <laughs> अरे यार मैं कहाँ जा रहा यार, इधर करना यार जरा। ये बदला लेने मिले इसका इसका मैं बदला लूंगा दाजी, बेकारी बोल रहे मेरे।
मैं तारे तारा तारे
चलिए भाई अपना खाना आ चुका है तो खाने का आनंद लेते हैं, उसके बाद आपको मिलेंगे। चलिए भाई, और सब लोग इधर से बैठ के खा रहे हैं। तो कुछ ऐसा होता है भाई हमारे पहाड़ों में कि सब लोग ऐसे बैठ के खाते हैं। तो ये हमारे फुल पहाड़ी रीति रिवाज।
ये सब दिखाएगा भी, हफ्ते में भी दिखाएगा।
तो आ गए भाई दादिया ताई जी लोग सारे poojai से खाना पीना खा के। तो कैसा लगा भाई? अच्छा लगा? अच्छा बन रखा था।
चार किलो अकेला खाया। अच्छा बन रखा था। चार किलो अकेला खाया।
चार किलो अकेला खा दिया बस।
एक राउंड है यार।
और छोटे मास्टर भी आ गए,
इन्होंने तीन किलो खाया।
इनको इन्होंने पाँच किलो खाया। पाँच किलो खाया, थोड़ा सा खाया था।
इतना सा तो खाया था मैंने। इसीलिए मुंह इसीलिए मुंह पे खुशी है।
अच्छा तो चलिए फाइनली दोस्तों आ चुके हैं घर पे और धूप देखो इतनी भयंकर लग रही है कि क्या ही बताऊं। बाकी करते हैं इस ब्लॉग का एंड, मिलेंगे आपको नेक्स्ट ब्लॉग में और एक मज़ेदार धमाकेदार ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye and peace out guys.